लेकिन दोस्तों आपके लिए अच्छी खवर है You can successfully gain weight and muscle ऐसा केबल तब हो सकता है जब आप खुद को सही फूड खाने के लिए देश के तो हम किन फूड की वाद कर रहे हैं खैर ऐसे तो बहुत से फूड हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं लेकिन यह वीडियो आपको पांच बेस्ट फूड के बारे में बताएगा आईए जानते हैं उन पांच बेस्ट फूड के बारे में अगर दोस्तो आप हमारी चैनल पे नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करो और बेल आइकन पे क्लिक करो तो हमारा सबसे पहला फूड है दूड पहले स्थान पर दूड है बजन बढ़ाने और मसल गेन के लिए दूड बेस्ट फूड है बेशक दूड यहां दशकों से है और अच्छी बात है कि यह हमारे लगबग हर घर में इजिली अवेलिबल हो जाता है दूड प्रोटिन से भरपूर होता है जिस से मसल गेन फास्ट होता है और तो और दूड केल्शियम वाइटेमन्स एंड अन्य अवशक खनिज्जों का एक बड़ा सरोत है आपने एकसरसाइज के बाद बस एक या दो गलास पीने पर ध्यान देना है यू विल डेफिनेटली सी रिजाल्ट्स हमारा दूसरा बेस्ट फूड है प्रोटिन समूदी जो की होमेड रहने वाली है बजन बढ़ाने के लिए आप एक निश्चत तेज और असान तरीका खोज रहे हैं यदि ऐसा है तो एक बार प्रोटिन समूदी जरूर ट्राई करके देखें हम जानते हैं कि आप स्टोर से ख्रीदेगे प्रोटिन पाउडर के वारे में विचार कर रही होगे लेकिन हम पर बिश्वाश करें हमारी होमेड समूदी बाहर के प्रोटिन से कई गुना बहतर होगी तो बात यह हैं है दोस्तों कि बाहर के प्रोटिन चीनी से भरे होते हैं और उनमें पोश्क तत्वों की कमी भी होती है याद रखे हम बजन और मसल कोस वास्थे तरीके से हासल करना चाहते हैं और इसका कोई भी शॉटकट नहीं है प्रोटिन स्मूदी कई परकार की हो सकती है आप गूगल कर सकते हैं प्रोटिन स्मूदी के बारे में बस आप अपना होंबर करें मिक्स करें और पीना शुरू कर दें नमबर तीन पे आता है पटेटो और स्वीट पटेटो आलू में कार्बो हाइडरेट्स अधिक मातरा में पाए जाते हैं अगर आप बॉयल्ड आलू को दहीं के साथ जा फिर शकर गंदी को ब्राउन बेड के साथ लोगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल हमारा चोथा पॉइंट है नाट्स एंड नट बटर मेवे और अक्रोड का मक्षन दोनों ही आपको बजन बढ़ाने की यातरा के लिए एकदम सही हैं सबसे पहले नाट्स कैलरी से भरपूर होते हैं बास्तम में नाश्टे के रूप में दिन में सिर्फ दो मुठी खाने से स 13 ग्राम गुड फैट होती है नट बटर के लिए आप पीनट बटर को चूज कर सकते हो और पीनट बटर को ब्राउन ब्रेड के साथ आप एज़ा सनेक अपनी डाइट में एड़ कर सकते हो हमारा पांच माँ पॉइंट है राइस लास्ट बट डेफिनेटली नॉट दे लीस असान है लेकिन साबधान रहें कुछ परकार के चावल में आरसायनक की मातरा अधिक होती है एक रासायनक तत्व जो मेटल टेक्सिटी पैदा कर सकता है और एक बार जब आप अपना चावल त्यार कर लें इसमें कुछ प्रोटिन एंड फैट एड़ करना ना भूलें ऐसा क करने से आपको और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे तो यह थे पांच बेस्ट फूड जो वेट गेन एंड मसल गेन में आपकी हल्प कर सकते हैं तो दोस्तों अभी यह आपके ओपर निर्वर है कि आप कितनी डेडिकेशन से फूड का सेवन करते हैं तो ठीक है दोस तो आज गे लिए सिर्फ इतना ही नमस्कार जैहिन